नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो वक्त हो गया है सुबह की ताज़ा बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे।
हाथरस कांड को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने लिया समूल नाश का संकल्प, कहा दोषियों को ऐसा दंड मिलेगा कि बनेगा उदाहरण। जी हां, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए उन आलोचनाओं का जवाब देने की कोशिश की है जिनमें यूपी में महिलाओं की सुरक्षा को कमजोर बताया गया है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि उत्तर प्रदेश में माताओं बहनों के सम्मान स्वाभिमान को क्षति पहुंचाने का विचार मात्र रखने वालों का समूल नाश सुनिश्चित है। उन्होंने प्रदेश की जनता को यह भरोसा दिलाने की कोशिश की है कि महिलाओं के सम्मान और स्वाभिमान को नुकसान पहुंचाने वालों को उनकी सरकार बख्शेगी नहीं, हर हाल में उन्हें दंड मिलेगा। ये दंड ऐसा होगा जो भविष्य में उदाहरण बन जाएगा। महागठबंधन में सस्पेंस खत्म, कांग्रेस आर जे डी इतने सीटों पर लड़ेगी चुनाव। जी हां, बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव की हलचल तेज है। सूत्रों की माने तो महागठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर बात बन गई है। राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस के बीच मची हुई खींचतान की खबरों के बीच सीट शेयरिंग को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि महागठबंधन में सीटों के बंटवारे को अंतिम रूप दे दिया गया है। जानकारी के मुताबिक कांग्रेस अड़सठ सीटों पर चुनाव लड़ेगी तो वहीं C P I am L को उन्नीस सीटें मिलेंगी। उधर सी पी आई और सी पी एम के खातों में संयुक्त रूप से दस दस सीटें होंगी, बाकी सीटें राजद के पास रहेंगी। ये भी बताया जा रहा है कि राजद मुकेश सहनी को समायोजित करेगा। मुकेश सहनी वी आई पी पार्टी को दस से बारह सीटें मिल सकती हैं। राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस के बीच सीटों की हिस्सेदारी को लेकर खटपट की खबरें जोरों पर थीं। कहा जा रहा है कि प्रियंका गांधी के दखल के बाद इस मामले में बीच का रास्ता निकाला गया है। माना जा रहा है कि इसके बाद सीट शेयरिंग पर महागठबंधन के भीतर लगभग सहमति बन गई है और कांग्रेस पार्टी ने भी अपना रुख नरम कर लिया है। हाथरस कांड को लेकर जंतर मंतर पर भारी संख्या में जुटे प्रदर्शनकारी, सीएम केजरीवाल भी पहुंचे। जी हां, उत्तर प्रदेश में राजनीतिक पारा चढ़ने वाले हाथरस कांड को लेकर विरोध का सिलसिला लगातार जारी रहा है। आपको बता दें कि हाथरस घटना को लेकर देर शाम दिल्ली के जंतर मंतर पर सी पी एम के महासचिव सीताराम येचुरी और सी पी आई नेता डी राजा ने विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लिया। इस दौरान सीताराम येचुरी ने कहा कि यूपी सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं है, हमारी मांग है कि न्याय दिया जाए। जंतर मंतर पर हजारों की संख्या में प्रदर्शनकारी जुटे। भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर और बॉलीवुड एक्ट्रेस स्वरा भास्कर भी जंतर मंतर पर पहुंचे। आपको बता दें कि हाथरस के बुलगढ़ी जिला में प्रशासन द्वारा मीडिया के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने के बाद से ही माहौल में गर्मा गर्मी बन गई है। गांव के आसपास पुलिस बल की भारी तैनाती की गई है। यहां तक कि स्थानीय लोगों की आवाजाही पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है।
सरकार ने डिस्प्ले पर दस प्रतिशत आयात शुल्क लगाया, महंगे होंगे मोबाइल फोन। जी हां, सरकार ने डिस्प्ले के आयात पर दस प्रतिशत शुल्क लगा दिया है। इससे कि मोबाइल फ़ोन के दाम तीन प्रतिशत तक बढ़ सकते हैं। Indian cellular and electronics association ने यह बात कही है। डिस्प्ले असेंबली और टच पैनल पर यह शुल्क एक अक्टूबर से लगाए जाने का प्रस्ताव था। वर्ष दो हज़ार सोलह में घोषित चरणबद्ध विनिर्माण कार्यक्रम के तहत उद्योग के साथ सहमति में इसे लगाने का प्रस्ताव किया गया था। आई सी ई ए के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंकज महेंद्रू ने बयान में कहा कि इससे मोबाइल फ़ोन की कीमतों में डेढ़ से तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी। आई सी ई ए के सदस्यों में एप्पल, हुआवे, शियोमी, वीवो और विंस्ट्रॉन जैसी कंपनियां शामिल हैं। पी एम पी का उद्देश्य कलपुर्जों के घरेलू विनिर्माण को प्रोत्साहन देना और उसके बाद इसके आयात को हतोत्साहित करना। हाथरस की बेटी के लिए प्रार्थना सभा में शामिल हुई प्रियंका गांधी, कहा लड़ाई और तेज करनी होगी। जी हां, हाथरस गैंगरेप केस की शिकार पीड़िता को लेकर दिल्ली के वाल्मीकि मंदिर में प्रार्थना सभा हो रही है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा भी वाल्मीकि मंदिर पहुंची और वहां से हो रही प्रार्थना सभा में शामिल हुई। प्रार्थना सभा के दौरान प्रियंका गांधी ने कहा कि हम अन्याय के खिलाफ लड़ेंगे। प्रार्थना सभा में शामिल होने के दौरान कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि हम अन्याय के खिलाफ लड़ाई करेंगे और हमें अपने इसके खिलाफ राजनीतिक लड़ाई तेज करनी होगी। प्रार्थना सभा के दौरान प्रियंका गांधी के साथ दूसरे कांग्रेस के नेताओं ने हाथरस की बेटी के लिए दो मिनट का मौन रखा। पीड़िता के शव का रात में अंतिम संस्कार कराए जाने पर नाराजगी जताते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि रात में अंतिम संस्कार करने की परंपरा नहीं है, आखिर परिवार को अंतिम संस्कार करने क्यों नहीं दिया गया। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और पत्नी Melania Trump corona positive, P M Modi ने जल्द ही स्वस्थ होने की कामना की। जी हां, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया ट्रंप कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। राष्ट्रपति ट्रंप ने खुद ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंशियल डिबेट में शामिल हुए थे। अमेरिका इस वक्त कोरोना से प्रभावित देशों की लिस्ट में नंबर वन पर बना हुआ है, जहां पर पचहत्तर लाख से अधिक कोरोना के मामले हैं, जबकि दो लाख से अधिक लोगों की जान चली गई है। डोनाल्ड ट्रंप शुरुआत से ही कोरोना के लिए चीन को जिम्मेदार बताते आए हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनकी पत्नी व देश की प्रथम महिला मेलानिया ट्रंप कोरोना संक्रमित हो गए हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति ने ट्वीट करके जानकारी दी, जिसके बाद भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके स्वस्थ होने की कामना की है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करते हुए कहा कि अपने मित्र डोनाल्ड ट्रंप और प्रथम महिला के शीघ्र स्वस्थ होने और उनकी अच्छी सेहत की कामना करता हूं।
यूपी में कोरोना के बीच योगी सरकार ने दुर्गा पूजा आयोजन की अनुमति दी, गाइडलाइंस का पालन करना होगा। जी हां, यूपी की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने कोरोना के दौरान सुरक्षा प्रोटोकॉल के साथ दुर्गा पूजा मनाने की अनुमति आखिरकार दे ही दी है, बशर्ते उन्हें कोविड के सभी दिशा निर्देशों का पालन करना होगा। नए दिशा निर्देश पंद्रह अक्टूबर से लागू होंगे, जबकि नवरात्रि पर्व सत्रह अक्टूबर से शुरू हो रहा है। सरकार के इस फैसले से दुर्गा पूजा समितियों में खुशी की लहर दौड़ गई है। वह इससे पहले ही दुर्गा पूजा की तैयारियों में जुट गए थे। यूपी सरकार के मुताबिक दुर्गा पूजा पंडाल अब खुले में धार्मिक या फिर सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित कर सकते हैं, बशर्ते कि उन्हें कोविड के सभी दिशा निर्देशों का पालन करना होगा, जैसे कि सामाजिक दूरी का पालन करना होगा और मास्क पहनना अनिवार्य होगा। केंद्र सरकार ने बदले नियम, सड़क दुर्घटना में मदद करने वाले को नहीं देनी होगी पर्सनल डिटेल। जी हां, केंद्र सरकार ने सड़क दुर्घटना में विक्टिम की मदद करने वालों को कानूनी झंझटों से छुटकारा दिलाने के लिए नए नियम जारी कर दिए हैं। सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक अस्पताल या फिर पुलिस अधिकारी दुर्घटना के बाद मौके पर मदद करने वाले लोगों को नाम, पता, पहचान, फोन नंबर या फिर दूसरी पर्सनल डिटेल्स देने के लिए मजबूर नहीं कर सकेगा। आसान भाषा में समझे तो यह अगर आप सड़क दुर्घटना के शिकार लोगों की बिना किसी झिझके हुए और बिना किसी डरे हुए मदद कर सकते हैं। नए नियमों के मुताबिक लोगों की मदद करने वाले अच्छे नागरिकों के साथ धर्म, जाति और राष्ट्रीयता से ऊपर उठकर सम्मानजनक व्यवहार किया जाएगा। साथ ही यह भी साफ कर दिया गया है कि अगर मदद करने वाला व्यक्ति खुद चाहे तो अपनी पर्सनल डिटेल्स अधिकारियों को उपलब्ध करा सकता है। इसके अलावा सभी सरकारी और निजी अस्पतालों को एंट्रेंस, अपनी वेबसाइट व खास जगहों पर हिंदी, अंग्रेजी और स्थानीय भाषा में एक चार्टर लगाना होगा। इसमें दुर्घटना में मदद करने वाले अच्छे नागरिकों के अधिकारों का ब्यौरा दिया जाए। कमाई से ज़्यादा खर्च कर रही है सरकार, sbi की रिपोर्ट का दावा, इस साल रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच सकता है राजकोषीय घाटा। जी हां, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में बताया है कि इस साल राजकोषीय घाटा सरकार के अनुमान से अधिक रह सकता है। रिपोर्ट में बताया गया है कि मौजूदा वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में राजकोषीय घाटा तय अनुमान से कहीं आगे निकल सकता है। यह देश के सकल घरेलू उत्पाद यानी जी डी पी का तेरह फीसदी रहने का अनुमान है। आपको बता दें कि सरकार का खर्च आमदनी से अधिक होना राजकोषीय घाटे का सबसे बड़ा कारण है। इस साल इसके बढ़ने के पीछे कोरोना संक्रमण है, क्योंकि सरकार ने राहत पैकेज पर बीस लाख करोड़ रुपए खर्च करने का ऐलान किया है। अर्थशास्त्री बताते हैं कि राजस्व घाटा तब होता है जब सरकार के कुल खर्च उसकी अनुमानित आय से ज़्यादा होते हैं। सरकार के राजस्व खर्चे और राजस्व प्राप्तियों के बीच के अंतर को राजस्व घाटा कहा जाता है। यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि खर्च और आमदनी केवल राजस्व के संदर्भ में होती है।
रेवेन्यू डेफिसिट यानी कि राजस्व घाटा दिखाता है कि सरकार के पास सरकारी विभागों को सामान्य तरीके से चलाने के लिए पर्याप्त धन है या नहीं। अब हम अगले चौबीस घंटों के दौरान देश भर के संभावित मौसम पूर्वानुमान के बारे में बता रहे हैं। अगले चौबीस घंटे के दौरान असम, मेघालय, ओडिशा और पश्चिम बंगाल में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो जगहों पर भारी वर्षा होने की संभावना है। पूर्वी बिहार, झारखंड के कुछ हिस्सों, उप हिमालयी पश्चिम बंगाल, सिक्किम, पूर्वोत्तर भारत के बाकी भागों और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में भी कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। कोंकण गोवा, तटीय कर्नाटक, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु, तटीय आंध्र प्रदेश और केरल में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। उत्तर भारत के मैदानी और पर्वतीय भागों में मौसम मुख्यतः शुष्क और साफ बना रहेगा। आज का मैट क्विज क्वेश्चन आ चुका है, करगिल की लड़ाई कब हुई थी? आप इस सवाल का जवाब जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। और अगर आपने अभी तक Jio news को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि देश दुनिया की आप सारी खबरों से रह सके अपडेट। तो मिलते हैं दोपहर और दिन भर की खबरों के साथ, अभी के लिए धन्यवाद।